अरे कागा से कोयलिया के गीत नहीं मिली है, खोजले बजरिया में प्रीत नहीं मिली। जी से तो बहुत प्रोग्राम हुआ। ये विजयलाल जो हैं हमारे भाई, इनसे तो अनगिनत प्रोग्राम हुआ।
अच्छा।
हाँ, नंदलाल भाई से भी हुआ। रो के बोली राधिका, माँ सांवरे को रोक ले, आज से जादू भरी बंसी बजाने। हाँ, विजयलाल जी के साथ बहुत ज़्यादा प्रोग्राम हुआ। यानी विजयलाल भी तब छोटे थे, अब हमसे वो उम्र में कुछ छोटे हैं, हम उनसे थोड़ा बड़े। अरविंद को परिमल लुटाना छोड़ दे, तो बाद में बोला कुसुम फरियाद माली से भावों का उद्गार ही जो है Birha है। अब उसमें Birha से भैया समाज को बहुत।
नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं संतोष और आप देख रहे हैं Souluphindi. दोस्तों, Birha जगत के कलाकारों के इंटरव्यू के सफ़र में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज हमारे बीच एक ऐसे ही बुजुर्ग, बहुत ही बुजुर्ग कलाकार कहेंगे, और Birha से इनको क्या-क्या अचीवमेंट मिला है ये खुद ही बताएंगे। इनको, अ, इनका परिचय हम जानेंगे इन्हीं के स्वर में। सर स्वागत है आपका, अपना परिचय छोटा सा।
हाँ भैया, आपका भी बहुत बहुत स्वागत, धन्यवाद आपको। और मैं Birha लोकगीत गायक काशिनाथ यादव मास्टर, ग्राम पोस्ट सलेमपुर बघाई, जनपद गाजीपुर से हूँ। और तो बाकी जो जानकारी है आपको पत्रकार भाई के द्वारा जो है मिलेगी और मेरे माध्यम से।
जी, हम तो ये चाहेंगे दर्शकों को अपने ब-, अ, बताना और आपसे पूछना चाहेंगे कि, अ, जो Birha लाइन है, इस लाइन में आपका कोई पहले से, जैसे आपके पिताजी वगैरह गाते थे, कि आपके मन में अचानक आया कि नहीं हमको Birha में आना चाहिए, Birha लाइन में?
हाँ भैया, ये तो सवाल बहुत बढ़िया है आप पूछे। ऐसा है कि हमारे परिवार में हमारे पिताजी तो नहीं गाते थे और हमारे दादाजी वो जो है मतलब गाते थे और बढ़िया गाते थे।
हम्म,
अ, हमारे मतलब पैदाइश तो हमारी हो गई थी, लेकिन हमको उम्मीद एक दो तीन साल के अंदर ही वो एक्सपायर भी कर गए, तो मैं उनको पूरा ख्याल नहीं है कि मैं देखा था, लेकिन वो गाते थे।
हम्म,
कैसे कि उनका जो पहले तो मतलब Birha वही करताले पर होती थी, तो उनका करताल उड़ताल भी था, मुझे मिला भी था।
अच्छा, तो आपको लगा कि नहीं हमको भी गाना चाहिए?
जी। हाँ, मुझे भी गाना चाहिए, यानी लगा नहीं। देखिए ऐसा है कि हम दरअसल अब बाद में हमको मालूम हुआ कि मतलब हमारे जो है दादा गाते थे जब हम छोटे थे, करीब चार पाँच छः साल के, तो बच्चे जैसे गुनगुनाते हम लोग कहीं गांव में बर बारात आती थी, नाच उच बिरहा उरहा देखने सुनने हम लोग जाते थे, तो उसमें से एक आध दो लाइन याद कर लेते थे, तो घर पर आकर के वहीं अपना गाते थे। तो धीरे धीरे वही गाते गाते और हम करीब कक्षा तीन में पढ़ रहे थे, तो हमारे चाचा जी बम्बई उस समय रह रहे थे, तो हम वहीं चले गए। गए तो वहाँ अपना एक हमको किताब मिल गई और उसमें लिखा था लोकगीत।
हम्म।
तो उसमें एक वही गाना था, हमको उम्मीद है कि शास्त्री जी मरे थे और उन्हीं पर वो गाना लिखा गया था। हाय हाय सारा करेला जमनवा, सुसकले धरती रोवे आसमनवा।
हम्म।
तो वही हम देखे तो अपना उसको खूब याद करके चटपट याद कर लिए, उसी को अपना गाते थे ललकार ललकार करके, अकेले भी सोते थे गाते थे।
हम्म। हम्म।
अब वहीं इसके बाद फिर जब इधर घर आए तो यहाँ भी अपना कोई कहता था गाने के लिए तो अपना वही गाते थे। तो हमको उम्मीद है कि हम कक्षा पाँच में हम पढ़ रहे थे, तो अपना होली का दिन था और गांव के बड़े भैया हैं मतलब रामकृत यादव या और लोग जो थे, तो भाई चूँकि वो पढ़े लिखे भी थे, लेकिन ये जो है अपना सांस्कृतिक कार्यक्रमों से उनका मतलब लगाव था काफ़ी।
हम्म। हम्म।
तो ये ढोलक वोलक लेकर के कान्ही में टांग के घूमते थे। हम लोग छोटे छोटे थे, अब पीछे पीछे उनके हम लोग दौड़ते थे वही ढोलक को देखने के लिए, और ऐसे ऐसे क्या होता है।
हम्म।
तो वही अपना साथ साथ हम लोग चले गए दौड़ते भागते वहाँ पर, मतलब उनके यहाँ जो इस समय प्रमुख जी हैं संतोष कुमार यादव जी, तो उनके बड़ा बड़े पिताजी थे और उनके घर हम लोग गए। तो वहाँ पर भाई जुमावड़ा पहले से ही होता था, अब भी होता है, तो लोग गांव के सब लोग जुटते थे। तो वहीं उन्हीं के <clears throat> संतोष प्रमुख जी के बड़े भैया थे विजय बहादुर यादव, चूँकि उनके बड़े पिताजी वही बिरहा लिखते थे, तो वो करीब पच्चीस तीस बिरहा याद किए थे, तो वहीं अपना गा रहे थे।
हम्म। जी।
अपना उनके जो है चाचा जी प्रिंसिपल साहब रामनरेश यादव तो मतलब सेवानिवृत्त हो गए हैं, वो ढोल बजाते थे और वो अपना गाते थे, तो हम लोग भी अपना सुन रहे थे। तो इसमें लोग कहे कि भाई एक ठे लड़का ही हो तनी गवावा गवावा, तो हम भी अपना उत्सुक थे भाई, खड़े होकर के गाए।
हम्म।
तो पहलवान जी थे उनके जो विजय बहादुर मास्टर साहब के पिताजी, प्रमुख जी के बड़े पिताजी, तो कहे कि अरे यार ये तो लड़का बहुत बढ़िया गावत हो, आ केकरे घर का हो, तो लोग बताए कि उन बाबूजी का नाम लेकर के, हमारे पिताजी का नाम राम प्रसाद सिंह यादव था, तो कहे कि वो नहीं कि भैया का लड़का हूँ।
हम्म। हम्म।
कहने कि अरे यार ये तो हमारे दादा का नाम लेकर के कि रामायण भैया तो बहुत बढ़िया गावत रहना, ये बहुत बढ़िया गाई, एक एक गवावा गवावा बिरहा गवावा, ठीक है बेटा।
हम्म। हम्म।
<coughs> वहीं जो है अब हमारा लगाव हो गया।
हम्म।
तो वहीं एक बिरहा हमको अपना लोग चटपट एक हमारे मित्र थे, इसमें तो नहीं है बेचारे, उनका देहांत हो गया, लेखपाल थे, कानूनगो हो गए थे, कामता यादव।
हम्म।
तो थोड़ा हम मतलब इस, इसमें जो है हम आने जाने में बड़ा लजालू किस्म के थे, नहीं जाते थे जल्दी।
हम्म।
माता हमरे रहें तो कहें कि भैया केहू के यहाँ जिन लइका मरिया आई हऊ तो इसे ना जाई, तो ऊ अपन भाई घूस पैठ के एक बिरहा लाए, कहें कि देखा देखा बिरहा हो, तो दिए हमको।
हम्म।
अब भैया उस समय तो इतनी व्यवस्था नहीं थी ना, हम लोग छोटे छोटे थे, घर में चूँकि परिवार में हम ही बड़े थे, और तो डेबरी पहले जले ना, तो हमारे बहन वहीन लोग खाना वाना बनावे तो वह जाता पे डेबरी दे के और के लगले याद करे, तो कुल डांटे, कहें कि डेबरी उतार ले, थोड़ी डेबरी उतार ले, कैसे रोटी बनावल जा।
हम्म। हम्म।
माता जी कहें कि अरे भैया बाद में जो कि चला रहा था, हम कहली नहीं माई रुका तनी पढ़ लेते ही, हमका तोहन बनावा रोटी, हम अपन कहाँ तुआ होता है। तो याद कर लिए बिरहा। हमको उम्मीद है कि दस से पंद्रह मिनट में वो बिरहा पूरा याद करके इसके बाद अपना फिर तब से खाली हो गए।
हम्म।
और वहीं अपना जब फिर पहले एक बार बुलाए लोग तो वही गाना गाए, तो गाए तो अब लगाव हो गया।
हम्म।
और उन्हीं के प्रमुख जी के चाचा जी थे प्रिंसिपल साहब, तो भाई पहलवान भी थे बहुत, मतलब लोग रंगरूट थे और अब भी हैं। तो वहीं अपना बजाने लगे, कहें बेटा ठीक है तू गावा, अब शौक थी। और वही गाना वाना कभी जी अपना देने लगे, अपना वही याद किए।
हम्म।
तो करीब हमको उम्मीद है कि दो तीन गाना याद किए और तब से अपना अब बर बारात में ऐसे तैसे हाँ अपना लेकर के जाने लगे, गवाने लगे।
गाने लगे। तो फिर अभी पहले तो उम, बताते हैं लोग कि मंच पे जब बिरहा होता था तो कंपटीशन होता था।
हाँ हाँ।
आप गए तो आपका किसके साथ बढ़िया कंपटीशन हुआ?
अच्छा तो भैया कंपटीशन तो <laughs> देखिए, अब वो कंपटीशन है कहिए, जब हम लोग करीब पाँच पाँच छः छः बिरहा हम लोग जब याद किए थे हम, तो हमारे साथ एक रामोद थे, वही बस्ती के, बहुत बढ़िया गाते थे।
हम्म। हम्म।
उनको नेता नेता भी, भी बेचारे नहीं रह गए अब, तो बहुत अच्छा वो मतलब गाते थे, हमसे ज़्यादा गाना याद था उनको।
हम्म। हम्म।
वो थे, मैं था और एक गुलाब गुलाब नाम के थे उस गांव के, तो तीन हम लोग मतलब गाते थे, तीन तीन चार चार बिरहा सबके याद रहे। आ, हमको भी वही तीन चार पाँच बिरहा।
शुरू शुरू में हम, हमको ख्याल आ रहा है कि हम लोगों का प्रोग्राम रामधारी यादव बहुत बड़े गायक थे, तो वही सैदपुर बबुरहनी बगल में महमूदपुर से बारात गई थी औड़ियार, और वहीं हुआ और पूरा शाम तक बिरहा भइल।
हुँ। हुँ।
आ भाई हम लोग बच्चे थे छोटे छोटे, आवाज़ उसमें पूछे ही का रहे, पतली आवाज़ सब कर।
हुँ।
और वो हुआ वहाँ, वहाँ वो बेचारे बड़ा परेशान हुए, हालांकि बहुत अच्छे गायक थे। और तब से फिर अब धीरे धीरे अब फील्ड में हम लोग गाने लगे।
हुँ, उतर गए।
हाँ, गाने लगे।
तो सभी से मतलब उस समय के जो गवैया थे लोग, उस समय के गवैया जो बड़े-बड़े थे, किनके-किनके साथ आपका बिरहा हुआ?
हाँ हाँ जी, तो मुझे तो बुल्लू चाचा के मंच पर भी और हीरा के आए थे लोग उनके मंच पर भी सौभाग्य हुआ।
हुँ। हुँ।
माने जब सीख रहे थे हम तो प्रिंसिपल साहब पानी छिड़क करके मुंह पर जगाते थे पोंछ वोछ करके। और उस समय बुल्लू चाचा हमको पुरस्कार भी दिए, एक गज़ल गाए थे और पीठ उठ ठोके पुरस्कार दिए।
हुँ। हुँ।
और इसके बाद लेकिन बाद में फिर उन लोगों से हमारा प्रोग्राम भी हुआ।
हुँ।
तो अब चूँकि हम मतलब अब बड़े हो गए थे तो हीरा चाचा के साथ भी हुआ, बुल्लू चाचा के साथ भी हुआ प्रोग्राम, बेचन भाई से भी हुआ, और शिवमूरत गुरु जी से तो बहुत प्रोग्राम हुआ।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये विजयलाल जो हैं हमारे भाई, इनसे तो अनगिनत प्रोग्राम हुआ।
अच्छा।
हाँ, नंदलाल भाई से भी हुआ, उधर बनारस विश्वनाथ भाई से, मतलब जितने भी बड़े बड़े गायक लोग थे, रामविलास पांडे जी, गाजीपुर, इलाहाबाद के, माने जितने भी अगल बगल के लोग बड़े गायक थे, ये हमारे ये जो एमएलसी साहब थे पूर्व काशीनाथ यादव जी बलिया वाले, इनसे भी हमारा कई प्रोग्राम हुआ जी।
हुँ। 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 तो अब जो है उम, जैसे आपकी शिक्षा कितने तक हुई थी?
अच्छा भैया, तो शिक्षा हम हिंदी से एम ए किए हैं।
अच्छा, उस समय एमए किए।
हाँ, उस समय हम जैसे बीए कर लिए थे, बीए किए, बीटीसी किए, इसके बाद तब फिर मतलब वही नियुक्ति पढ़ा पढ़ा रहे ही थे यहाँ पर इंटर कॉलेज में, तो बीए बीटीसी किए।
हुँ। हुँ।
इसके बाद अपना फिर अब यहाँ पर मान लीजिए प्रबंधकीय विद्यालय था तो ग्रांट उस समय नहीं लग पाई, तो हम लोगों की संजोग बस जो है बसपा सरकार थी, उसमें जो है वो विज्ञप्ति निकली, तो नियुक्ति हम लोगों की प्रसिद्धि विद्यालय में हमारी भदोही में हुई सन सत्तानवे में, तो वहीं तब से चले गए हम।
हुँ। हुँ।
तो बाद में अपना बीच में फिर अपना हम एम ए भी किए पूरा।
अच्छा।
हाँ, एम ए कर लिए।
उस समय एमए करके अ, किए भी और बिरहा भी गाते रहे।
हाँ, पढ़ाते भी थे।
इसके बाद सरकार इसके बाद सरकारी नौकरी आपकी लगी, टीचर भी हो गए सरकारी टीचर।
जी जी जी।
तो वो अ, आप कितने तक के बच्चों को पढ़ाते थे? मतलब प्राइमरी के?
हाँ, पहले नियुक्ति हम लोगों की मतलब प्राइमरी में हुई ना, एक से पाँच तक था, तो मतलब हमारे में जैसे प्रमोशन पदोन्नति होती है, तो पदोन्नति हुई तो हम अपना फिर हेडमास्टर हो गए वहीं।
हुँ। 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 हम्म, हम्म,
जब हेडमास्टर हुए तो इसके बाद फिर अपना 2013 में जब अंतरजनपदीय ट्रांसफ़र हुआ तो यहाँ चले आए हम।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जूनियर में चूँकि वहाँ पर जूनियर में भी हम हो गए थे।
अच्छा, आपके साथ तो बहुत लोग टीचर होंगे जब पढ़ाते होंगे उस समय, तो वो लोग सबको पता ही होगा कि ये तो बिरहा गावन है, तो वो लोग कहते नहीं थे कि अरे मास्टर साहब थोड़ा सा एगो हो जाओ ऐसे?
जी। एकदम खूब पता है। <laughs> नहीं, अरे भैया हम आपसे बताएं कि वहाँ पर जब भदोही में हम थे तो एक बार वहाँ जो है बीएसए कार्यालय पर यही प्रशिक्षण हो रहा था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो चूँकि अब हम तो थे एकदम लास्ट जो है माने पहले बनारस ज़िला था भदोही, तो मांडा के पास गंगा के इस पार मतलब वो हमारा विद्यालय था, डी ब्लॉक पड़ता है।
हम्म,
तो अब वहाँ चूँकि हम लोग एकदम स्वच्छंद रहते थे और बड़ा दुलार प्यार लोगों का मिलता था, तो लेकिन इधर लोग जान गए थे भदोही में पूरा हर ब्लॉक के मतलब लोग जान गए थे कि नहीं काशीनाथ मास्टर साहब हैं। चूँकि दो एक बार हम अपना लोकगीत उगीत गा दिए, बीआरसी में ट्रेनिंग के समय में गवाते हैं लोग, अपना सबका प्रदर्शन करवाते हैं।
हम्म।
तो उसमें जब गा दिए तो सब लोग जान गए, कहें रे भाई ये तो आज जानी पहचानी, पहले हमारे रेडियो में प्रोग्राम आता था।
अच्छा, रेडियो में भी आता।
हाँ, काशी सिंह यादव करके रेडियो में, हाँ जी जी।
हाँ, आकाशवाणी जो उस समय चलता है।
तो जान गए लोग, तो बड़ा मतलब लोग चाहते थे, अगर हम कहीं जाते थे तो बल्कि ट्रेनिंग कम में लोग अपना करें, पूछें जाचें, कहें नहीं भैया मास्टर साहब हम लोग आप ही का सुनेंगे, आपको हम लोग सुनेंगे।
अच्छा।
तो ये सुनते थे।
हम्म, मतलब प्रसिद्धि जो है, जो लोग जान पहचान बिरहा से, बिरहा के मंच से ही मिली।
और जी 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 बिरहा बिरहा के मंच से।
बाकी तो ये तो रोजगार और ये सब के लिए तो टीचरी जो है बड़ी अच्छी बात है कि बच्चों को भी पढ़ाना।
हाँ जी जी
अब बच्चे जो उस समय के लोग तो बहुत बिरहा सुनने के लिए आतुर होते थे, कहीं बिरहा होती थी तो वही लोग तो जाते होंगे बच्चे भी सुनने के लिए, हैं, कहते होंगे कि मास्टर साहब को बिरहा रह लिया।
जी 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 हाँ। अरे अब भी हम भैया चले आए इधर तो लोग मतलब हम बता रहे हैं आपसे कि जब इधर कैसेट वगैरह लोगों का बजने लगा, निकलने लगा, तो हमसे लोग बराबर कहते थे कि मास्टर साहब आपका प्रोग्राम नहीं आता है, आपका नहीं आता है, दीजिए।
हम्म,
लेकिन हमको समय चूँकि नहीं मिलता था।
हम्म,
अब आप देख ही रहे हैं भाई साहब, हर साल चुनाव आ रहे हैं।
हम्म,
अब चुनाव के डर से चूँकि हम लोग परिषदीय नौकरी करते थे, अब ड्यूटी हर साल लगती है, आ, उसमें अगर मान लीजिए बाई the वे अगर ड्यूटी छोड़ दिए तो फिर जो है चलिए तब केस हो जाएगी, तो ज़िंदगी बीत जाएगी, उसमें अपना आते जाते रहेंगे, लड़ाते रहेंगे सर।
हम्म, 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 हम्म।
इसी डर से हम जो है मतलब अब प्रोग्राम अपना समय समय पर का नहीं कर पाते थे।
ते, आ, आपके दादाजी बिरहा लाइन में थे, तो फिर आप जब इस लाइन में आए तो आपके पिताजी मना नहीं किए कोई कि नहीं?
जी। नहीं नहीं, कोई नहीं मना किया, मना नहीं किया।
अच्छा, सपोर्ट था सबका कि नहीं ठीक है गाओ।
हाँ जी, सपोर्ट था, सपोर्ट था सबका।
हाँ? हाँ।
और
लेकिन टीचरी लाइन में आने के बाद धीरे-धीरे उसको कम करना पड़ा।
हाँ कम क्या मतलब मजबूरन।
हुँ।
अब देखिए चाहे पहलवान हो चाहे गायक हो, अच्छा जो भी जिस क्षेत्र में अगर बढ़िया रहता है तो दिल नहीं मानता है, लेकिन हमको थोड़ा मजबूरन मजबूरन वही मतलब अपना आत्मा दबा के ही रोकना पड़ता था, चूँकि अब नौकरी के लिए ही हम गाना पर भी उतना ध्यान नहीं समय दे पाते थे, माने आए प्रोग्राम भी हम नहीं जा पाते थे, तो इससे मतलब अब वो कम हो गया था, मतलब मजबूरन।
हुँ। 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 किस अखाड़े से आप गाते थे?
हम भैया गणेश गुरु के अखाड़े से मतलब हम गाते थे और उसी से गाते भी हैं।
गाते हैं। vijaylal yadav जी के साथ बहुत ज़्यादा प्रोग्राम हुआ।
हाँ हाँ हाँ, विजय लाल जी के साथ बहुत ज़्यादा प्रोग्राम हुआ।
हुँ।
माने विजय लाल भी तब छोटे थे, अब हमसे वो उम्र में कुछ छोटे हैं, हम उनसे थोड़ा बड़े थे।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब चार साल या पाँच साल जो भी हमारी मतलब हम लोगों में अंतर हो, लेकिन तब से ही जो है मतलब प्रोग्राम उनसे होता था, नंदलाल भाई से और सिमरत कवि जी से, इन लोगों से।
हुँ। हुँ।
और क्षेत्रीय इसके बाद उधर बनारस में आपके विश्वनाथ भाई, माने जितने भी बड़े गायक थे उस समय के, सबसे जो है प्रोग्राम हमारा।
अच्छा, आपके जैसे आपके दादाजी गाते थे, इसके बाद आप इस लाइन में आए।
जी।
आ, इसके बाद आपके जो उम, बच्चे हैं, उनमें किसी का रुचि है कि नहीं इस सब लाइन?
नहीं, रुचि तो है, लेकिन वो लोग भी अपना पढ़ने लिखने वाले हैं।
हुँ।
रुचि तो है, रुचि में <laughs> कमी नहीं है, लेकिन अपना पढ़ लिख रहे हैं लोग।
हुँ। हुँ।
अपना बड़े लड़के हमारे हैं, वो जी आई सी में हैं, पढ़ा रहे हैं, अध्यापक हैं।
हुँ। हुँ।
और छोटे जो हैं वो अपना इलाहाबाद से एम ए कर रहे हैं, बी टी सी वो भी कर लिए हैं।
हुँ।
जी, एक बच्ची है, वो भी एम ए बी एड अपना, उसका भी अपना बी एड चल रहा है, बी टी सी एम ए हो गया।
हुँ। हाँ, मतलब ये लोग पढ़ाई-लिखाई में आगे चले गए।
जी।
अ, तो ऐसा तो नहीं कहीं कि आपके पोते जो हैं होंगे <laughs> उनमें से कोई इस लाइन में निकल जाए, हैं?
अब भैया देखिए।
कोई ज़रूरी नहीं है कि संगीत क्षेत्र में ही नहीं, फ़िल्मी क्षेत्र में क्योंकि आधुनिकता बढ़ती है तो लोगों की मानसिकता मतलब ऐसे चेंज होती है।
<laughs> जी जी। देखें, हमारे हमारे छोटे भाई डॉक्टर रामविलास यादव, माने वो इस समय पढ़ा रहे हैं आपके मुगलसराय नगर महापालिका इंटर कॉलेज में।
हुँ। हुँ।
बड़ी अच्छी आवाज़ थी उनकी भी।
हुँ।
तो चूँकि पढ़ते लिखते थे और हमारे डर से चाहे जैसे भी हो, लेकिन बारात उरात करने वो भी अपना चले जाते थे। जो हमारे साथ के जो लोग हमारे लोग कोर्स वाले थे, और उन लोगों वो लोग खुद प्यार दुलार से लेके जाते थे। और बच्चे लोग हैं, ये लोग भी अपना गाना नहीं तो सुनने तो अपना चले ही जाते हैं, और कहीं ऐसे तैसे मौका मिल जाता है तो उसमें अपना कुछ गा बजा भी लेते हैं लोग।
हुँ।
हमारे न जानकारी में, हमारे हमारे तरफ से रोक नहीं है, तो लगाव तो है, लेकिन अब वही समय की बात है।
हुँ। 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 समय
अब देखिए करीब करीब दस पंद्रह साल, पंद्रह साल हम करीब करीब स्टेज से हटे ही थे एक तरह से, लेकिन अब प्रोग्राम रखा गया तो रखवा दिए।
हुँ। हुँ।
तो ये कहे कि अरे चचा बाबू के प्रोग्राम उनके पांडे जी के साथ ही रखवावत हुआ। कहने कि अखिलेश बाबू तो मास्टर साहब के ना जानत हुआ, हम जानत ही, तो खाली बस उनके लोगन बता दिया कि नहीं प्रोग्राम हो, प्रकाश जी लिख दे ले हुए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो घरे ही नहीं बतौने, कहने कि नहीं बाबू तुम्हारा तो प्रोग्राम लिख गए है। तो कहें तब गईबा?
हम्म।
हम के लिए प्रोग्राम जब लिख गए है तो गईबे न करब।
हम्म।
हम कहा भाई दोनों लोग सुनल चाहत ला तो एक काम करा कि हम विद्यालय पर पढ़ाई ला जूनियर हाई स्कूल हो, तो बेटा इतना व्यवहार वहाँ बनल है कि लड़का कुल छः सात आठ का हुए, अब तो हम लोग दोनों भाई हमारी काम संभाला लोगन स्कूल वाला, क्योंकि ये भी बी एड वेड कर चुके थे।
हम्म। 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 हम्म।
आप पारा पारी देखा लोग वो बहुत खुश रहे हैं सब।
हम्म।
आ एक बाद शेष काम तो ये लोग अपना जाते, हम भी जाते थे उसमें, और हमारे साथी लोग भी थे मतलब, तो अपना लोग देख लेते थे, ये होता है ना।
हम्म। हम्म।
इसके बाद वही भैया अपना तैयारी किए, तैयारी किए तो प्रोग्राम बहुत बढ़िया प्रोग्राम हुआ बनारस में।
हम्म।
तब करीब उस साल हम सात आठ प्रोग्राम भी गाए।
अच्छा, अ, अ, उसी जो मंच पे आप गाते थे उसी गाने में से एक लाइन का कोई गीत आपको याद हो तो?
जी। तो एक लाइन हम आपको सुना दे रहे हैं। अरे कागा से कोयलिया के गीत नहीं मिली है, खोजले बजरिया में प्रीत नहीं मिली है, खोजले बजरिया में प्रीत नहीं मिली है। ये दो लाइन है।
जी।
इस पर मतलब गाना अपना उसमें लोकगीत लिखे जाते थे। अब धुन तर्ज तो हम लोग भैया सभी धुन तर्ज मतलब गाए हैं, बजाए हैं।
धुन तर्ज, धुन तर्ज तो आप तो, अ, जैसे फरमाइश हो गई है लोगों की कि ये गा दीजिए वो गा दीजिए।
जी जी। अब हम लोगों के समय में जैसे जैसे ही समय का जो दौर चल दिया है कि पहले ही अपना दो चार छः धुन अपना गा नाच दे रहे हैं लोग, तो हम लोगों के समय ये नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग भाई सुमिरन वंदना तो उस ढंग से मतलब हम लोग अपना शांत होकर के साज बाज बजता था, खड़े होकर के तो पहले वंदना करके तब हम लोग फिर अपना Birha शुरू करते थे, और मतलब वही होता था।
हम्म। हम्म। मतलब अब मांग के वजह से जो, जो लोगों की मांग बढ़ती गई जैसे जैसे वैसे लोग करते गए।
जी जी। नहीं तो ज़रूरी है, ढलना भी ज़रूरी है, लेकिन ढलना ज़रूरी है लेकिन ऐसा ना ढल जाए कि हम अपने दायरे से बाहर चले जाएं।
हम्म, हम्म,
तो कुछ लोग कुछ लोग अपना बाहर जैसे निकल जा रहे हैं ना जानकारी में, लेकिन जबकि उसको दायरे में रहना चाहिए।
जाहिर है। हम्म, हम्म,
भाई हर चीज़ के पीछे पर्दा होता है ना, पर्दा तो बहुत बड़ी चीज़ है।
हम्म, हम्म,
तो अगर उसको हम पर्दे से बाहर अपने को कर देंगे जब बेपर्द हो जाएंगे तो दिक्कत होगी ना।
हम्म, इसीलिए तो कहते हैं ना लोग कि एक Birha ही एक ऐसी विधा है जो अश्लीलता से बची हुई है।
जी। अश्लीलता से बची हुई। देखें ये इसमें जैसे लोग अब तो तमाम लोकगीत चल दिए हैं। जैसे हम लोगों के समय लोकगीत वगैरह भी गाए जाते थे तो उसका कुछ अर्थ निकलता था।
अर्थ समझाया जाता था।
हाँ, जैसे अब अगर श्रृंगार रस का गीत हो, चाहे भक्ति रस का हो, चाहे निर्गुण हो, तो उसमें अश्लीलता नहीं थी।
हम्म।
जैसे हमारे कवि जी लिखे थे तो जो पढ़े लिखे लोग थे, गाना सुनते थे तो सुन करके उसका आनंद लेते थे लोग।
हम्म, हम्म।
तो एक राधा राधिका और उद्धव संवाद का जो है कवि जी हमारे मतलब लिखे थे कि कह पड़ी डाली कभी खुश खुशबू समेटे फूल से, बेवफा अरविंद को परिमल लुटाना छोड़ दे।
हम्म।
तो बाद में बोला कुसुम फरियाद माली से करो, आज से संसार में गुलशन सजाना छोड़ दे। अब देखिए कितना बढ़िया वो किए हैं वहाँ पर बंदिश। इसके बाद अब भूमिका बांध दिए। अब इसके बाद जो है इधर जो है लिख दिए कि प्यार में बाधा जसोदा डाल राधा से कही,
हम्म।
प्यार में बाधा जसोदा डाल राधा से कही, और तू मेरे घनश्याम से दिल को लगाना छोड़ दे।
छोड़
देखिए कितना बढ़िया जवाब राधिका जी देती हैं कि रो के बोली राधिका माँ सांवरे को रोक ले, आज से जादू भरी बंसी बजाना छोड़ दे। ये मतलब इस तरह से जो है लिखते थे, उसका कुछ मतलब मिलता था।
हम्म। मतलब हम्म।
वही हृदय का उद्गार, हृदय से भावों का उद्गार ही जो है Birha है।
हम्म।
अब उसमें Birha से भैया समाज को बहुत कुछ मिलता था, बहुत कुछ लोग सीखते थे।
हम्म। हम्म।
अब Birha लोग पहले सुनते भी थे, लेकिन अब थोड़ा समय ये ज़माना जो जैसी ज़माने की मांग है, अब इस हाँ उस हिसाब से अपना लोग ढलते चले जा रहे हैं।
हम्म। हम्म। उस हिसाब से ढल गए। हम्म।
बीच में तो मतलब इस पर जो ज़्यादा अश्लीलता गाने बजाने में आ गई, भाई हम किसी की बेइज्जती नहीं कर सकते हैं, किसी को हम जो है आक्षेप नहीं लगा सकते हैं, या किसी पर कुछ गा देना, किसी पर लिख देना, ये अच्छी बात नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
भाई ठीक है गाइए, लेकिन उसको एक अंदर पर्दे में उसको रखिए, समझने के लिए सब लोग समझें, लेकिन उसमें किसी की बुराई ना हो।
हम्म। हम्म। बुराई ना नाम लेके गा दे रहे हैं लोग, इसीलिए।
हाँ जी।
बीच बीच में भाई कई ठो गाने निकले थे ना, तो उसमें अपना अरे यही भोजपुरी सिनेमा में अभी बीच में मतलब तमाम जो है लोगों में।
हम्म, हम्म, तमाम आज हमारे बीच एक बड़े ही बुजुर्ग कलाकार थे, मास्टर काशिनाथ यादव जी। टीचर भी Birha से इनको बहुत ही मतलब कुछ मिला। आ, सरकारी टीचर बने, बच्चों को पढ़ाते थे। अब शायद सेवानिवृत्त हो चुके हैं।
नहीं नहीं अभी चल रहे हैं, वो हो जाएंगे।
चल रहे हैं। हाँ, हाँ।
जी।
तो अब रिटायरमेंट के दौर में है और हो सकता है अब फिर से एक आध मंच हो, है?
नहीं मंच तो शुरू है।
शुरू है।
जी जी शुरू है, मंच शुरू है।
<laughs> आज मंच भी अभी इनका शुरू है, मंच पर गाते हैं और बड़े-बड़े कलाकारों के साथ इनका Birha हुआ है। और इन आज इनके विचारों को अपने वीडियो के माध्यम से मैं लेके आ रहा हूँ। तो ऐसे ही हमारा सफ़र यूं ही जारी रहेगा। अगर आपको पसंद आता है तो कमेंट ज़रूर अ, करा करिए आप लोग, अच्छा लगता है। और यूं ही हमारा सफ़र जो Birha कलाकारों का है चलता ही रहेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।